हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. यहाँ पर आ गए हमने जो अभी पार्ट पढ़ा था, यानी जो पार्ट पढ़ा था हमारे किस तरीके से मारिया नजसी के जीवन को उन जो हिंदी ने बदला था, हिंदी ने किस तरह मेरा जीवन बदला, कौन थी वो मारिया नजसी। तो ये एक वार्तालाप थी, मतलब साक्षात्कार जिसको हम बोलेंगे, भेंट वार्ता वो थी, उसी के अंश यहाँ पर हमारे सामने प्रस्तुत किए गए थे। अब उसी पे आधारित हमारे सामने कुछ प्रश्नोत्तर हैं, चलिए देखते हैं कि क्या पूछ रहे हैं ये प्रश्न और इनके हम उत्तर किस तरीके से देंगे। तो पहले पाठ से शुरू हो रहा है। मारिया को किस कार्य के लिए सम्मानित किया गया था? मारिया के हिंदी में किए गए कार्य को लेकर तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम जी ने जो है उनको सम्मानित किया था। हिंदी में जो उन्होंने किए थे, मतलब अंग्रेज होते हुए भी उन्होंने हिंदी को बहुत ज़्यादा जो है तवज्जो दी थी, बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया था उसको लेकर। तो क्या लिखेंगे? मारिया ने अंग्रेज होते हुए भी हिंदी के उत्थान के बहुत ही सराहनीय कार्य किया था और उन्होंने कई किताबों का हिंदी से हंगेरियन और हंगेरियन से हिंदी में अनुवाद किया था। उन, उनके इसी सराहनीय कार्य के लिए उन्हें सम्मानित किया गया था। तो आप ये भी मेंशन कर सकते हैं, तत्कालीन राष्ट्रपति ये एपीजे अब्दुल कलाम जी द्वारा उन्हें सम्मानित किया गया था। Next क्वेश्चन, मारिया ने अनेक भाषाओं का अध्ययन क्यों किया? क्योंकि वो मनुष्य के उत्थान के बारे में जानना चाहती थी, मनुष्य में कैसे प्रगति आई, तो इसी के चलते उन्होंने अलग-अलग भाषाओं को जाना था, मतलब किताबें पढ़ी अलग-अलग जगह की, तो उसके लिए उनको भाषाएं जाननी पड़ती थी, तो वही उन्होंने दिया। मारिया बचपन से ही इंसानी जीवन के शुरुआती दौर को जानना चाहती थी कि मतलब इंसान कैसा था शुरू में, तो उसके बारे में जानने के लिए लालायत रहती थी। इसीलिए उन्होंने ग्रीक, लैटिन, यूनानी और संस्कृत भाषाओं का अध्ययन किया, जो बहुत ही पुरानी भाषाएं मानी जाती थी। उन भाषाओं का ग्रीक समाज, लैटिन, आपकी यूनानी और संस्कृत, ये सभी ही जो है विश्व की सबसे प्राचीन भाषाएं हैं, इसीलिए इन भाषाओं को उन्होंने पढ़ा। Next क्वेश्चन, मारिया बुडापेस्ट में कौन सी भारतीय पोशाक पहनना पसंद करती थी? तो उन्होंने बताया था ना कि बुडापेस्ट में वो भारतीय पोशाक ही पहनती हैं, चूंकि वहां ज्यादा ठंड पड़ती है इसलिए वो सलवार सूट पहनती हैं और साड़ी बहुत ही कम पहनती थी। ये चीज उन्होंने अपने साक्षात्कार में हमको बताई थी। तो क्या था, मारिया बुडापेस्ट में भारतीय पोशाक सलवार कुर्ता पहनना पसंद करती थी क्योंकि यह उन्हें ठंड से भी बचाती है।
अब क्या है, क्षमा याचना और शिकायत। तो वहां पर उन्होंने आते ही क्षमा मांगी थी, क्यों? क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा दिल्ली में ट्रैफिक था और उन्हें लेट हो गया था। फिर शिकायत क्या करी थी, जो बूडापेस्ट में हम दिल दे चुके सनम को जो शूट किया गया था उसे इटली का बता दिया गया था, तो ये उन्होंने शिकायत करी थी। अब उसी पे आधारित प्रश्न पूछे गए। इस भेंट वार्ता की शुरुआत में मारिया ने क्षमा याचना क्यों की? क्या था, जब उनका इंटरव्यू लेने के लिए हमारे लेखक पहुंचे थे तो मारिया मारिया को आने में थोड़ा सा टाइम हुआ, तो उन्होंने आते ही सीधे नमस्ते किया और क्षमा मांगी कि दिल्ली के यातायात के कारण, मतलब यहाँ के जितना ट्रैफिक है यातायात के कारण उन्हें आने में देर हो गया, विलंब हो गया, तो देर से आने के लिए उन्होंने क्षमा मांगी थी। तो क्या था, इस भेंट वार्ता की शुरुआत में मारिया ने क्षमा याचना इसलिए की कि दिल्ली के व्यस्त यातायात के चलते वह समय से नहीं पहुंच सकी। तो जो सुबह दस बजे का समय दिया गया था वो उससे देर हो गई थी उन्हें, इसीलिए उन्होंने क्षमा मांगी थी। अब क्या है, उसने भेंट वार्ता की शुरुआत किस तरह की शिकायतों से की? उसने मतलब मारिया ने, मारिया नेजेसी ने क्या किस तरह की शिकायत की थी? उन्होंने शिकायत की थी ना कि किस तरीके से बुडापेस्ट और हंगरी में शूट फिल्म हम दिल दे चुके सनम को वहां के जब उनको रिलीज किया गया तो बताया गया कि वो सारी जगहें इटली की हैं। तो इस चीज की उन्हें बड़ी शिकायत थी कि ये देखने वाले दर्शकों के लिए भी नाइंसाफी थी और जहां की सुंदरता आपने कैमरे में कैद करी ये वहां के जगह के साथ भी नाइंसाफी थी। तो ये सारी चीजें उन्होंने शिकायत करी थी सबसे पहले, तो वो चीज हमें बतानी क्या है। मारिया ने बातचीत की शुरुआत शिकायतों से करते हुए कहा कि भारत बहुत बड़ा देश है, यहाँ की परंपरा बहुत समृद्ध है, पर यहाँ के फिल्म वाले इतनी छोटी-छोटी बातों पर झूठ बोलते ही नहीं बल्कि झूठ दिखाते भी हैं कि उन्हें देखकर दुख होता है। तो ये आप चीज को मेंशन करें, चाहे तो आप उस शिकायत को भी आप मेंशन कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप यही मेंशन करें, आप शिकायत को भी मेंशन कर सकते हैं कि उन्हें क्या शिकायत थी। नेक्स्ट क्या है, तुम भी कभी क्षमा याचना और शिकायतों का व्यवहार करते होगे, बताओ वह कौन-कौन से अवसर होते हैं और किन-किन चीजों के बारे में किस-किस से तुम क्षमा याचना और शिकायत करते हो। तो देखिए, हमारे पास क्षमा याचना और शिकायत दोनों चीजें होती हैं। कभी जैसे हम अपने टीचर से करते हैं, माँ-बाप से करते हैं और कभी-कभी दोस्तों से भी करते हैं। तो हर किसी के साथ अलग-अलग होता है, तो सब अपने-अपने विचार लिखेंगे, कहाँ क्षमा याचना और किससे मांग रहे हैं और किस चीजों पे मांग रहे हैं। ये आप जैसे हम, अगर आपने मेंशन किया कि हम टीचर से क्षमा याचना मांगते हैं, तो आप टीचर से क्षमा याचना क्यों मांगते हैं? आपने कार्य ठीक समय पर नहीं किया, आप कक्षा में देर से पहुंचे या कक्षा में शोर मचा रहे हैं, इन सब चीजों पे आपको क्षमा याचना मांगनी पड़ती है। या आप शिकायत करते हो, शिकायत मम्मी पापा से कर रहे हो या टीचर से कर रहे हो। मम्मी पापा से किसकी शिकायत करोगे? भाई किसी ने, भाई बहन ने परेशान किया तो, या मम्मी ने कोई चीज़ ला के नहीं दी तो आप उससे गुस्सा हो गए तो आपने शिकायत करी, हमने आपसे बोला था आपने ला के नहीं दिया। तो आप जिन जिन सिचुएशन में रिएक्ट करते हो वो वो चीज़ों को आप हेडिंग डाल के लिखोगे। जैसे आपने लिख दिया कि हम सबसे पहले क्षमा याचना के बारे में लिखेंगे, तो आप यहाँ डालेंगे क्षमा याचना, ठीक, क्षमा याचना हेडिंग डालेंगे तो जिससे भी आप मांग रहे हैं आप लिखेंगे। फिर उसके बाद खत्म हो गया तो दूसरी हमारी क्या आएगी, शिकायत। तो आप शिकायत हेडिंग डालेंगे, फिर जो भी आपने शिकायत मेंशन करनी है आप वो शिकायत लिखेंगे। इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं। इसमें आप कोई एक का नाम भी लिख सकते हैं, अगर आप दो के साथ करते हैं, यानी कि टीचर और पेरेंट्स के साथ या दोस्तों के साथ, जैसे भी हो आप उसको मेंशन कर सकते हैं। अब हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या आ रहा है, झूठ और सच की बात। क्या झूठ क्या सच, चलिए देखते हैं, पैरा पढ़ते हैं पहले। यहाँ की फिल्में, फिल्म वाले इतनी छोटी छोटी बातों पर झूठ बोलते ही नहीं बल्कि झूठ दिखाते भी हैं। ऊपर मारिया ने भेंट वार्ता में जो बात कही उसको पढ़ो और बताओ। तो ये हम एक लाइन थी, हमने ये पूरी शिकायत पढ़ी थी, ठीक। अब उस पे आधारित कुछ क्वेश्चन पूछे गए। क्या क्वेश्चन है, तुम इस बात से कहां तक और क्यों सहमत हो? भाई हम तो पूरी तरह सहमत हैं। अगर हम फिल्म देखते हैं तो हम सिर्फ फिल्म की स्टोरी थोड़ी ना देख रहे हैं, हम तो वहां के पीछे के दृश्य भी देख रहे हैं। अगर दृश्य सुंदर हैं तो हम वहां घूमने जाने का प्लान बना सकते हैं। हम ये जानते हैं वो शहर कितना खूबसूरत है, वहां की महत्वपूर्ण इमारतों के बारे में हम फिल्म के जरिए जानते हैं। अगर हमें जगह गलत बताई जाएगी तब तो हम शहर को गलत नजरों से देख लेंगे, हम पहचान ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए जिस जगह शूटिंग हो रही है हमें वही जगह मेंशन करनी चाहिए। क्या दिया है, हम इस बात से पूर्णतः सहमत हैं क्योंकि फिल्म वाले अपने मुनाफे और जनता के मनोरंजन के लिए कहानी की वास्तविकता से बहुत दूर ले जाते हैं, यानी कि उसे वास्तविक रहना चाहिए, नेचुरल चीजें रहनी चाहिए जो होती हैं, काल्पनिक दुनिया में चीजों को लेकर नहीं जाना चाहिए। फिर क्या है, क्या सिनेमा में झूठ और सच की बातें दिखाना जरूरी होता है? यदि हाँ तो क्यों? अब सिनेमा में दोनों पक्ष दिखाने जरूरी होते हैं मेरी समझ में, क्या दोनों पक्ष दिखाएंगे तभी तो हम चीजों को बता पाएंगे ये गलत है ये सही है, तो वो होना चाहिए। सिनेमा में दोनों पक्ष दिखाना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि यदि वे ऐसा नहीं करेंगे तो उनकी फिल्म को मसाला नहीं मिलेगा और उनकी फिल्म कमाई नहीं कर पाएगी। तो मगर यहाँ पर सामने दर्शकों को समझाने के लिए भी हमें ये सब चीजें दिखानी पड़ती हैं। बात यह है, जब तक हम गलत नहीं दिखाएंगे तो उसके सामने हम सही को कैसे खड़ा करेंगे। मेरी अपनी समझ यही है कि दोनों पक्ष दिखाने इसलिए जरूरी होते हैं क्योंकि गलत के आगे ही हम सही को खड़ा कर सकते हैं।
अब क्या, दो दो समान अर्थ। अब यहाँ पर हमें समान अर्थ वाले शब्द बताने, क्या नीचे नीचे एक शब्द के दो समान अर्थ दिए गए हैं, जैसे नमूना, धरती, पृथ्वी, धरा। नमूना का मतलब है आपको एग्जाम्पल दिया गया है। धरती का क्या दिया है, पृथ्वी और धरा। तो ये जो जो समान अर्थ वाले होते हैं इनको हम किस नाम से जानते हैं, इन्हें हम बोलते हैं आपको पर्यायवाची। पर्यायवाची या हम क्या बोलते हैं, समानार्थी शब्द। समानार्थी शब्द, ठीक, समानार्थी शब्द मतलब जिसके अर्थ समान हो, शब्द बहुत सारे हो मगर अर्थ समान हो। तो क्या दिया है, जैसे कि धरती, भूधरा, है ना, हम ऐसे पढ़ते हैं ना, भूधरा, पृथ्वी, वसुधा, तो ये सब चीजें। उसी तरह दोस्त का क्या है, सखा, मित्र, सहचर, कुछ भी आप पर्यायवाची लिखोगे। दूसरा माँ, माँ का माता, अंबा, अम्बा, जननी, धात्री, ये सब चीजें नाम किसके होते हैं, माता के। नेक्स्ट क्या है, पानी, नीर, जल, तो जो भी आपने पर्यायवाची पढ़े हैं उन्हें आप लिख देते हैं। नारी, महिला, औरत, तो आप इसमें कोई भी चीजों को मेंशन कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट आ रहा है, नीचे दिए गए वाक्यों को सही शब्दों से पूरा कीजिए। मतलब आपको यहाँ पर सुनाई देने वाले दो एक जैसे शब्द हैं। देखिए एग्जाम्पल क्या है, रमा ने कमरे में फल दिए, ठीक है। अब क्या है, रमा ने कमरे में फल दिए, तो क्या दिया, फल सजा दिए। यहां पर क्या आएगा आपका, फल सजा दिए। अब देखिए इसमें एक चीज ध्यान दीजिएगा, एक सजा का मतलब है डेकोरेशन कर देना, ठीक है, सजाना, और दूसरे का मतलब है पनिश करना, ठीक है ना, पनिश करना, किसी को कोई सजा देना। अब ये क्या कहलाते हैं हमारे, जहां एक जैसे हो मगर अर्थ अलग हो, तो ये हमारे कहलाते हैं श्रुति सम भिन्नार्थक, भिन्नार्थक शब्द। श्रुति सम मतलब सुनने में एक जैसे, भिन्नार्थक मतलब अलग अर्थ वाले। तो सजा और सजा फलक है, तो यहाँ फल सजा दिए। फिर क्या है, माँ दही डैश भूल गई, जमाना जमाना, तो क्या जमाना और जमाना, सजा देना और सजा देना अलग अलग होता है, इनके नीचे नुक्ते लगते हैं, सजा, ये नुक्तों का फर्क है, ठीक है। जमाना जमाना, जमाना मतलब आजकल का जो समय, आजकल का जमाना बहुत खराब है, मतलब आजकल जो है ना बाहर चीजें बहुत गड़बड़ हो रही हैं, वो यहाँ जमाना मतलब कोई चीज को सॉलिड में कर देना, तो यहां पर क्या आएगा, जमाना।
फिर नेक्स्ट आता है घोड़ा डैश दौड़ता है, तो क्या होगा? तेज। तेज और तेज अलग अलग चीजें होती हैं। तेज मतलब यहाँ गति है, याद रखिए। तेज में क्या मतलब? गति दिखा रहा है। और तेज, यहाँ पर तेज, तेज मतलब किसी के मुख की आभा जिसको बोलते हैं, आभा यानी कि चमक। किसी को हम देखते हैं ना तो बहुत ज्यादा उसके चेहरे में प्रभाव होता है, तो वो आभा, वो तेज होता है, वो तेज, ओजस्वी तेज वाला व्यक्ति है। तो वो क्या आता है, आपकी आभा कैसा प्रभाव डाल रही है किसी व्यक्ति पर, तो ये चीजें आएंगी। देखिए इसमें नुक्ते के साथ फर्क है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये हमारा एक नुक्ते से अर्थ बदल रहा है और जहां नुक्ते लगते हैं वो अरबी और फारसी भाषा होती है। अब क्या है, शीला ने मुझे एक डैश की बात बताई, राज और राज, ठीक है, यहां पर क्या आएगा? राज, राज की बात बताई, राज, ठीक है। राज मतलब क्या होता है? कोई रहस्य की बात। और राज मतलब क्या होता है? शासन। फर्क आ रहा है, देखिए यहां पर राज का मतलब होता है रहस्य, ठीक, और इस राज का क्या मतलब है आपका? शासन। कहते हैं ना राम राज, राम राज बोलते हैं ना, तो राम जी का शासन, जब समय राम का राज्य था तो राम राज मतलब राम जी का शासन। उसी तरह आता है उदित सितार बजाने में डैश में माहिर है, फन। यहां पर क्या है? फन। तो ये क्या होगा? फन का मतलब हुनर। ये क्या है? हुनर। और ये फन मतलब सांप का फन, सांप जो मुंह उठाता है ना, सांप का फन, ये फन है। अलग अलग फर्क है, देखिए नुक्ते के साथ बहुत चीजें बदल रही हैं। फिर कप में डैश सी चाय बची है, जरा और जरा फर्क है। देखिए यहां पर क्या है? जरा, जरा मतलब थोड़ा, जरा का क्या मतलब है? थोड़ा। और यहां जरा का क्या मतलब है? इज्जत, ठीक है, ये चीजें आएंगी इस तरीके से। मतलब यहां पर हम क्या देख रहे हैं, एक नुक्ते में चीजें बदल जाती हैं। तो यहां पर हमने ये इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर आपको बहुत अच्छे से समझाए। ध्यान रखिए हिंदी भाषा में बहुत एक बिंदियों से भी मतलब बदलता है, तो ये सब चीजें आपको ध्यान में रखते हुए चलनी है कि कहीं पर भी कोई मिस्टेक नहीं आने पाए। तो I hope इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। Thank you, bye bye.